Hello everyone, welcome back to another video. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी आलू और ब्रेड से बना बहुत ही इजी टी टाइम स्नैक्स। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बच्चे बहुत ही शौक से खाएंगे और पूरा टिफ़िन फिनिश कर कर आएंगे। अगर आपके पास ब्रेड और आलू है तो आप झटपट से ये बना सकते हैं, बहुत ही ईजी है। और वीडियो पसंद आए तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने एक पैन ले लिया है, इसमें ऐड करेंगे three to four tablespoon oil. जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा इसमें ऐड कर देंगे हम एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसे बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। अब ऐड करेंगे हम तीन इसमें हरी मिर्चें, थोड़ा सा इसे सौते कर लेंगे। अब ऐड करेंगे 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे ताकि इसकी स्मेल चली जाए। हल्दी powder half teaspoon, kitchen king masala half teaspoon, धनिया पाउडर 1 टीस्पून, ज़ीरा पाउडर हाफ टी स्पून और यहाँ पर चिली फ्लेक्स मैंने ऐड किया है 1/4 टीस्पून। तो यहाँ पर जो मिर्चें हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इन सभी मसाले को हम एक मिनट के लिए थोड़ा सा भून लेंगे। तो मसाला अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ पर मैंने छः मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और इसे बॉईल करके और बिल्कुल अच्छी तरह मैश कर लिया है। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम 1 टीस्पून नमक, या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद इसमें ऐड करेंगे हम मटर। तो यहाँ पर मैंने फ्रोज़न मटर लिया है 1/4 का। अगर आप ताज़ा मटर ले रहे हैं तो उसे थोड़ा सा बॉईल करके फिर ऐड करें। और इसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा हरा धनिया। इसमें आप और भी वेजिटेबल्स यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि गाजर है, बीन्स है, पनीर है। इसे बिल्कुल बारीक करके आप ऐड कर सकते हैं। तो ये मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इसे हम पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें एक Slurry बनाना है। इसके लिए हमने लिया है 4 tbsp मैदा, 1/4 टीस्पून नमक, 1/4 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एक गाढ़ा सा घोल बना लेंगे। घोल बहुत ज़्यादा पतला ना करें, जब हम ब्रेड को कोट करेंगे तो उसके ऊपर जो कवर है वो बहुत ही पतला होगा और तलने के टाइम आलू बाहर आ सकते हैं, इसीलिए इसका जो Slurry बना रहे हैं ये थोड़ा सा थिक होना चाहिए। तो ये Slurry भी रेडी है और यहाँ पर मैंने ब्रेड क्रम्स भी बना लिए हैं। आटा ब्रेड यूज़ कर रही हूँ तो उसी का मैंने ब्रेड क्रम्स बना लिया है। आप कोई भी ब्रेड यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक स्लाइस लेंगे और इसके ऊपर पोटैटो मिक्सचर जो है इसे अच्छी तरह स्प्रेड कर देंगे और इसको 3 इक्वल पार्ट्स में इस तरह से हम डिवाइड कर देंगे। तो इसी तरह से आपको जितने स्लाइस बनाने हैं आप बना के रख लीजिए। तो यहाँ पर मैंने 3 ब्रेड के स्लाइस के बनाए हैं और इसमें से नौ पीस बने हैं। अब इसे हम कोट कर लेंगे। तो पहले इसे Slurry में डिप करेंगे, इसके बाद ब्रेड क्रम्ब से अच्छी तरह कोट कर देंगे। तो इसी तरह से हम सभी को कोट कर लेंगे और इस स्टेज पर आप इसे मेक एंड फ्रीज़ भी कर सकते हैं। आप इसे बना के फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं और किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप इसे रख दीजिए और जब मन चाहे आप निकाल के इसे डायरेक्ट फ्राई कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इजी हो जाएगा आपके लिए। तो इस तरह से हमने सभी बना लिए हैं। अब इसे डीप फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ तेल बहुत अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। तो गर्म तेल में इसे हम फ्राई कर लेंगे और जब दोनों साइड से अच्छा सा गोल्डन कलर हो जाए तो इसे हम निकाल लेंगे और बाकी के भी हम इसी तरह से तल लेंगे। तो ये हमारा बहुत ही इजी सा स्नैक्स बनके रेडी है, बहुत ही टेस्टी है। जितना ये जल्दी बनता है उतना ही टेस्टी भी होता है। तो I hope आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी है तो हमेशा की तरह लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Until then take care and have a wonderful day.